हेलो स्टूडेंट्स, मैं प्रणय वर्मा आपका मैथ्स टीचर स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में। तो आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं कक्षा आठवीं का अध्याय सात, घन और घनमूल। तो जैसे जिस तरह से हमने वर्ग और वर्गमूल पढ़ा था उसी तरह से कुछ कुछ चीजें जो हैं वो आपको थोड़ा सा देखने को मिलेगी, जो चेंजेस हैं। बाकी बहुत सारी चीजें हैं जो हमको वर्ग और वर्गमूल जैसी ही देखने को मिलेगी हमारे घन और घनमूल वाले चैप्टर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके पहले हम लोग एक यहां पर जो इसकी बेसिक जानकारी है सबसे पहले हम उसकी बात करते हैं। जैसे वर्ग और वर्गमूल में हमने क्या पढ़ा था, वर्ग और वर्गमूल में हमने पढ़ा था कि हम किसी भी संख्या को वर्ग करना मतलब क्या करना, वर्ग करना मतलब उसका हमें दो बार गुणा करते हैं, दो गुणा दो तो हो जाएगा चार। और घन का मतलब होता है, यह होता है वर्ग, वर्ग निकालना, और घन निकालने का मतलब क्या होता है, उसी संख्या को घात तीन लगा देना, मतलब क्या करना, तीन बार गुणा कर देना। तो दो गुणा दो गुणा तीन, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ। अब तक हम लोग जब भी गुणनखंड निकालते थे, वर्ग में हम लोग जब भी गुणनखंड निकालते थे तो हम लोग क्या करते थे, वर्गमूल में दो दो के ऐसे जोड़े बनाते थे, लेकिन घनमूल में क्या निकलेंगे, तीन तीन के जोड़े निकलेंगे। जैसे लिखा हुआ है दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तो ऐसे तीन के जोड़े बन, मतलब तीन के हम लोग क्या निकालेंगे, अगर वो तीन एक साथ होते हैं तो उसमें से एक बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरह से घन और घनमूल के अंदर हम लोग ये चेंजेस देखने को मिलेंगे। और वर्ग और वर्गमूल में और घन और घनमूल में क्या डिफरेंस था वो अभी हमने यहां पर देखा कि वर्ग में जो घात होती है वो दो होती है और घन में क्या होती है, तीन होती है। एक जनरल सी बात है। जैसे यहां पर लिखा हुआ है एक को आप तीन बार गुणा करेंगे तो एक ही आएगा, दो का जब हम लोग तीन बार गुणा करेंगे तो आठ आएगा, तीन का जब तीन बार गुणा करेंगे तो सत्ताईस आएगा, चार का हम लोग तीन बार गुणा करेंगे तो चौसठ आएगा, पांच का गुणा करेंगे तो पचम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस आएगा। तो ये सारी क्या है, ये पूर्ण घन संख्या है हम लोग कह सकते हैं। ठीक है, ये क्या है, पूर्ण घन संख्या है। ठीक है, तो इस तरह से आगे और भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि किस तरह के यहां पर आ, मतलब किस तरह से यहां पे क्वेश्चन होगा और किस तरह के इसके तीन बार गुणा करने पे इसमें क्या आएगा। यहां पर मैं एक बात और बता दूं आपको जो आपके नॉलेज के लिए है। यहां पर क्या है कि जब भी हम लोग किसी भी संख्या का घन निकालते हैं तो उसको तीन बार गुणा करते हैं और तीन बार गुणा करने के बाद उस तीनों में से एक को बाहर निकालते हैं। यह चीज मैंने आपको बताई है। और ऐसे ही आगे आप लोग तीन से गुणा कर दीजिए, जैसे छह गुणा छह गुणा छह, जैसे हो जाएगा छह गुणा छह गुणा छह, तो छह का जब तीन बार गुणा करेंगे तो कितना आएगा, छह चंग छत्तीस, तो छत्तीस छत्तीस और छह, छह जंग छत्तीस की छह हासिल का तीन, छह तीन अट्ठारह, उन्नीस बीस इक्कीस, दो सौ सोलह, यह आ गया। सात का करेंगे, आठ का करेंगे तो यहां पर क्या आएगा, सारा आपको भरने के लिए भी आएगा, ये फिल इन the blanks में भी आ सकता है, तो ये आप भी कर सकते हो। बस ध्यान रखना घन और घन घन का और वर्ग और घन के बीच में क्या डिफरेंस होता है उसका ध्यान रखिएगा, है ना। एक बात और यहां पर कि <clears throat> वो आगे आएगी, उसको और देख लेते हैं। जैसे यहां पर क्या दिखा है, ये संख्याएं हैं, है ना, ये संख्याएं और ये इनके घन है। जैसे 11 है तो उसका घन एक सौ तेरह सौ इकतीस, बारह है तो उसका सत्रह सौ अट्ठाईस, तेरह है तो इसका ये, चौदह है तो ये, पंद्रह है तो ये, सोलह है तो ये, ये सब इनके क्या दिए, घन दिए हुए हैं। आया समझ में, ये घन दिए हुए हैं, है ना। तो मैं जैसा कि मैंने वर्ग और वर्गमूल पढ़ाया था, एक जो चैप्टर पढ़ाया था, तो उसमें मैंने आप लोगों को ये बात बताई थी कि जब भी हम लोग आ, कोई अच्छा, जैसे Maths में हम बहुत अच्छा करना चाहते हैं या कोई अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो अगर हमें उसके लिए जल्द से जल्द रिजल्ट चाहिए तो हमें घन, घनमूल और वर्ग और वर्गमूल पंद्रह तक या पच्चीस तक या बीस तक आप उसको याद रखिए, ताकि जब भी हम अपने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, हमें इनको बार-बार गुणा करके देखना नहीं पड़ेगा, हमको यह बार-बार सोचना नहीं पड़ेगा, हम अपना आंसर क्या करेंगे, बहुत जल्दी निकाल लेंगे, जैसा कि यहां पर दिया हुआ है। तो यहां मैंने तालिकाएं जो रखी हुई हैं ये आपको स्पष्ट बता रही हैं कि जब मैं ग्यारह का तीन बार गुणा करूंगा तो ये आएगा, बारह का करेंगे तो ये ध्यान रखने वाली बातें हैं, इनको आप लोग बिल्कुल अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा। यहां पर यह भी है, सत्रह से लेकर बीस तक की सारी संख्याएं दी हैं। सत्रह को तीन बार करेंगे, अट्ठारह को करेंगे, उन्नीस को करेंगे, बीस को करेंगे। तो ध्यान रखना, घन में वर्ग में हम लोग जीरो के दो समूह होते थे, घन में क्या होंगे, जीरो के तीन समूह होंगे। इस बात का विशेष ध्यान रखना। एक संख्या और बढ़ जाती है तो वो दो में एक तो तीन घन बन जाता है, और दो दो के जोड़े हैं तो यहां पर तीन तीन के एक, एक साथ तीन तीन चीजों को लेना पड़ता है। ठीक है, आगे आते हैं। आगे दिया है यहां पर निम्नलिखित संख्याओं पर विचार कीजिए। यह है इनके घनमूल है, मतलब आठ, आठ का घनमूल। इसका मतलब यह होता है, जैसे ये चीज लिखी हुई है, यहां ये लिखा हुआ है, जैसे दो का जो घन होता है, दो का क्यूब होता है, वो मैं अगर करूंगा तो आठ होगा। लेकिन वर्ग में क्या होता था, जो मैं समझाने की बात कर रहा था वो क्या था कि जब भी हम लोग वर्ग की बात करते थे, वर्ग की बात करते थे तो यहां पर दो होता था। ठीक है, वो जनरली दिखाया नहीं जाता है, वो वर्ग होता है तो दो उसके पीछे हाइड होता है, है ना। लेकिन जब हम किसी भी संख्या का घनमूल निकालेंगे, घनमूल निकालेंगे तो घनमूल निकालने का मतलब यहां पर उसका तीन लिखा रहेगा। जैसे दो है ना, तो आठ को हम लोग क्या लिखेंगे, आठ है तो आठ, आठ का घनमूल मतलब आठ का जो से हम बात करेंगे तो तीन गुणा दो गुणा दो गुणा दो, ठीक है। तो इस तरह से यहां पर भी लिखा, क्या लिखा, अगर यहां पर लिखा होता ऐसा आठ। तो इसका मतलब होता, ध्यान रखना ये लिखने में, ये लिखने में और ये लिखने में बहुत फर्क है, है ना, ये लिखने में और ये लिखने में बहुत फर्क है। इसका मतलब अगर मैं अगर इसको ऐसा लिखूंगा, पहले मैं समझा दूं कुछ, उसके बाद ये बताता हूं। देखिए अगर आप तीन को ऐसे लिखते हैं तो तो बिल्कुल ठीक है, बट अगर आप तीन को ऐसे लिखते हैं तो ये तीन की गुणा के साथ रूट आठ हो जाएगा, ठीक है। तो ये गलत होगा लिखना। ये जो होता है ना, ये जो तीन होता है ना, ये यहां होता है, ठीक है। और उसके बाद हम लोग क्या लिख सकते हैं, आठ को हम लोग लिख सकते हैं आठ को जैसे इन लोगों ने लिखा है, कैसा, तीन और दो का तीन, मतलब दो को तीन बार गुणा करेंगे तो आठ मिलेगा, तो इसका मतलब यहां पे कितना हो गया आंसर, दो। इस तरह से आया समझ में। मतलब इसका मतलब यह होता है कि कोई भी संख्या, जैसे ये लिखा है सत्ताईस, तीन का तीन का तीन बार गुणा करेंगे तो सत्ताईस आएगा, लेकिन जब उसका वर्गमूल निकालूंगा तो उसका लिखने का तरीका यह होगा, बाहर तीन लिखेंगे और तीन का तीन बार तो इसका तीन आ जाएगा। ऐसे जितने भी आप यहां पर चीजें देख रहे हैं, जितनी भी संख्याओं के हमने वर्गमूल निकाले हैं, उनका लिखने का जो तरीका है वो इस तरह से। उसके अलावा कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। बहुत सारे क्वेश्चन हमको यही मिलेंगे कि ऐसी कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि वर्गमूल निकले, मतलब उसका घनमूल निकले, ऐसी कौन सी संख्या निकल जाए जो पूर्ण घन हो, क्या जोड़ा जाए, क्या घटाया जाए, क्या गुणा किया जाए, क्या भाग किया जाए, वो सारी चीजें हमको क्या दिखेंगी इसके अंदर भी हम लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। वैसे ज्यादातर तो क्या गुणा किया जाए और क्या भाग किया जाए वो आपको क्वेश्चन इसके अंदर मिलेंगे। और बाकी जो बहुत हम क्वेश्चन करेंगे तो जैसा मैंने आपको बताया, जैसे यहां पर आपके सामने अगर एक क्वेश्चन लिखा है तो यहां पर अगर कोई भी संख्या रहेगी तो यह मैं पहले भी बता चुका हूं, जैसे ये दो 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 तीन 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 ऐसे यहां पर उसके जोड़े बनते हैं, ठीक है, इस तरह से उसके जोड़े बनते हैं। और उस, अगर मान के चलिए आपसे पूछा जाए कि क्या संख्या गुणा किया जाए ताकि एक पूर्ण घन बन सके, तो देखिए मैं आपको यहां पे बताता हूं कि गुणा किया जाए में क्या होगा। जैसे मान के चलिए दो के तीन गुणा बन रहे हैं और तीन का एक गुणा बन रहा है, मतलब तीन के जोड़े बन रहे हैं, बट यहां पर एक तीन क्या है वो मिस है, ठीक है। तो क्या करूंगा, उस तीन का गुणा जो यहां पर संख्या है, जो संख्या है ना उसके साथ कर दूंगा। तो यहां पर भी तीन का गुणा करूंगा और यहां पे भी तीन का गुणा करूंगा, ताकि दोनों साइड क्या हो जाएगा, बैलेंस बराबर हो जाएगा। मतलब इसका कहने का मतलब यह है कि यहां पर ये जो तीन बच रहा है, एक जो तीन मुझे नहीं मिला है, जो मिसिंग है, उस मिस का मल्टीप्लाई में वो संख्या के साथ कर दूंगा ताकि मुझे वो पूर्ण घन संख्या मिल जाए। ये गुणा का रूल होता है। पर भाग का रूल क्या होता है, भाग में क्या होता है, जैसे मान के चलिए आपके दो क्या बन गए, दो गुणा दो गुणा दो, उसके बाद एक दो एक दो मिल गया, एक पांच मिल गया। तो यहां पर आपको जो चीजें दिख रही है ना, जो चीज दिख रही है उसी का ही भाग दे देते हैं संख्या में, तो उससे ये कट जाता है। तो जो संख्या आपके सामने आपको आपके गुणनखंड में दिख रही है ना, वही संख्या, मतलब जो एक्स्ट्रा दिख रहा है उस एक्स्ट्रा को हटाकर अपनी जो संख्या जो दी रहती है ना उससे भाग कर देते हैं। भाग का मतलब क्या होता है कि जितना भी चीजें दिख रही है ना, जो जिसके तीन तीन के गुणनखंड नहीं बन रहे उसको हटा दो और आप उसमें भाग दे दो। तो आपका इस तरह से भाग का नियम और गुणा का नियम इस तरह से होता है। तो ये हमने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन रखा था यहां पर हमने अपने अध्याय सात का घन और घनमूल का। तो आपको जो दिख रहा है घन और घनमूल, ये इस तरह से आप लोगों को जो मैंने बताया कि घन में हमको तीन बार गुणा करना पड़ता है और जब घनमूल निकालते हैं तो तीन की जोड़े में, मतलब तीन के अगर तीन हमें मिल जाते हैं, दो बार तीन मिल जाते हैं तो एक हम लोग नीचे निकाल लेते हैं। जब हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब हम इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। मतलब मेरा कहने का मतलब यह है कि हम लोग यहां पर घनमूल कैसे निकालते हैं, आपको ऐसे जोड़े मिलेंगे, दो गुणा दो गुणा दो, पांच गुणा पांच गुणा पांच गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, मतलब आपको ये तीन तीन के समूह में दिख रहे हैं, है ना। दो के दो, दो तीन समूह में दिख रहा है, पांच का भी आपको तीन का समूह दिख रहा है और तीन का भी तीन तीन का समूह दिख रहा है। तो इसमें से एक एक बाहर निकाल लेंगे, ये है ना। वर्ग में हम लोग दो दो बाहर निकालते थे, इसमें तीन तीन बाहर निकालेंगे। तो ये हमने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन पार्ट इसमें रखा था। अब इसके हम लोग जो Next Video करेंगे उसमें हम लोग इसका एक प्रश्नावली चालू करेंगे सात दशमलव एक और देखेंगे कि उनके जो क्वेश्चन है वो किस तरह से सॉल्व करना है और कितने क्वेश्चन है उनको करने का तरीका क्या होगा, उसको गुणा कैसे करेंगे, उसको भाग कैसे करेंगे, ये सारी चीजें हम लोगों ने यहाँ, हम लोग यहाँ पर सीखेंगे। और उन सीखने के बाद फिर इसका एक, एक शॉर्ट रिवीजन हम बनाएंगे और फिर एमसीक्यूज भी बनाएंगे। तो बने रहिएगा हमारे साथ, काफी सारी इंटरेस्टिंग चीजें आपको इस सेवन चैप्टर के अंदर भी देखने को मिलेंगी। बट आप लोग हमारे साथ बने कैसे रहेंगे, हमको देख कैसे पाएंगे, उसका पूरा जो मेथड होती है, उसको तरीका कैसा होता है उसको करने का, ये मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आप लोग अपने गूगल पे आप लोग मैग्नेट ब्रेन्स टाइप करेंगे। वहां पर जब आप उसको टाइप करेंगे तो आप लोग के सामने जितने भी एट्थ क्लास के टीचर हैं, जो भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, वो सारे आप लोगों को दिखेंगे। जिसको जो भी सब्जेक्ट एट्थ क्लास जैसे जो पढ़ रहा है, जिसको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है, अपने टीचर के साथ, अपने टीचर के जो वीडियो हैं वो उनके उन पे वॉच नाउ पे क्लिक करके देख सकता है। जैसे आप लोग Maths कर रहे हैं तो आप यहाँ पे वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे। जब आप इस पे वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप लोग इस तरह के एक विंडो पे पहुंच जाएंगे। देखिए यहाँ पर एक बात का बिल्कुल ध्यान रखिए कि Magnet Brains आप लोगों से किसी भी सब्जेक्ट के लिए कोई भी चार्ज नहीं लेता है। जैसे आपने पहला वीडियो देख लिया, दूसरा देख लिया, उसके बाद तीसरे चौथे आगे जितने भी वीडियो हैं उसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है। सारे जितने भी चैप्टर्स हैं वो सारे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, जितने भी वीडियो हैं वो सब आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलेंगे। तो यहां पर आपको Maths के जितने भी आ, चैप्टर्स पढ़ाए गए हैं वो सारे आपको एक लाइन वाइज देखने को मिलेंगे। आप लोग जो भी आप लोग चैप्टर पढ़ना चाहते हैं आप उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको वो सारे वीडियो एक बहुत अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ देखने को मिलेंगे कुछ इस तरह से। आपको जो भी डाउट हो आप मेरे से कमेंट द्वारा वो डाउट को पूछ सकते हैं और अपने वो डाउट को क्लियर भी कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग यहाँ पर एक एग्जाम की जो भी प्रिपरेशन रहेगी उनके भी वीडियोस यहाँ पर हम लोग बनाएंगे, तो आप लोगों को बने रहना है। बट हमारे साथ बने कैसे रहना है आपको, Magnet Brains Hindi के साथ, जो देता है सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री में। आपके जितने भी छोटे बड़े भाई बहन हो, आपके फ्रेंड्स हो, आप उनको हमारे वीडियो के बारे में, हमारे चैनल के बारे में बताइए। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। Thank you.